C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। नवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग एक।
पेश है नवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग एक का ग्यारहवां पाठ।
मंजुमात।
सफ़ा पच्चीस। हिस्साए दोम।
मंजुमात।
सफ़ा छब्बीस। Nazm ki tareef। Nazm के मानी इंतज़ाम, तरतीब या आराइश के हैं। आम और वसी मफ़हूम में ये लफ्ज़ नस्र के मद्दे मुकाबिल के तौर पर इस्तेमाल होता है और इससे मुराद पूरी शायरी होती है। इसमें वो तमाम असनाफ़ और असालीब शामिल होते हैं जो हियत के एतबार से नस्र नहीं हैं। इस्तिलाही मायनों में गज़ल के अलावा तमाम शायरी को Nazm कहते हैं। सफ़ा सत्ताईस। आम तौर पर Nazm का एक मरकज़ी ख़याल होता है जिसके गिर्द पूरी Nazm का ताना बाना बुना जाता है। ख़याल का तदरीजी इर्तिक़ा भी Nazm की एक अहम ख़ुसूसियत बताया गया है। तवील नज़्मों में ये इर्तिक़ा वाज़ेह होता है। मुख्तसर नज़्मों में ये इर्तिक़ा वाज़ेह नहीं होता और अक्सर व बेशतर एक तासुर की शक्ल में उभरता है। Nazm के लिए ना तो हियत की कोई क़ैद है और ना मौज़ूआत की। चुनांचे उर्दू में गज़ल और मसनवी की हियत में नज़्में और आज़ाद मुअर्रा नज़्में भी लिखी गई हैं। इस तरह कोई भी मौज़ू Nazm का मौज़ू हो सकता है। सफ़ा अट्ठाईस। हियत के एतबार से Nazm की चार किस्में हो सकती हैं। पहली, पाबंद Nazm. ऐसी Nazm जिसमें बहर के इस्तेमाल और काफ़ियों की तरतीब में मुकर्ररा उसूलों की पाबंदी की गई हो, पाबंद Nazm कहलाती है। नए अंदाज़ में ऐसी नज़्में भी जिनके बंदों की साख्त मुरव्वजा हियतों से मुख्तलिफ़ हो या जिनके मिसरों में काफ़ियों की तरतीब मुरव्वजा उसूलों के मुताबिक ना हो, लेकिन उनके तमाम मिसरे बराबर के हों और उनमें काफ़िये का कोई न कोई इल्तिज़ाम ज़रूर पाया जाए, पाबंद नज़्में कहलाती हैं।
दूसरी किस्म है Nazm मुअर्रा। ऐसी Nazm जिसके तमाम मिसरे बराबर के हों मगर उनमें काफ़िये की पाबंदी ना हो, Nazm मुअर्रा कहलाती है। कुछ लोगों ने इसे Nazm आरी भी कहा है। तीसरी किस्म है आज़ाद Nazm. ऐसी Nazm जिसमें ना तो काफ़िये की पाबंदी की गई हो और ना ही तमाम मिसरों के अरकान बराबर हों, यानी जिसके मिसरे छोटे बड़े हों, आज़ाद Nazm कहलाती है। चौथी किस्म है नसरी Nazm. नसरी Nazm छोटी बड़ी नसरी सतरों पर मुश्तमिल होती है। इसमें रदीफ़, काफ़िये और वज़न की पाबंदी नहीं होती। आजकल नसरी Nazm का रिवाज दुनिया की तमाम ज़ुबानों में आम है। सफ़ा उनतीस। तारुफ़ शायर Nazeer Akbarabadi. Nazeer Akbarabadi. पैदाइश सत्रह सौ चालीस, इंतकाल अठारह सौ तीस। वली मोहम्मद नाम नज़ीर तख़ल्लुस था। दिल्ली में पैदा हुए। अवाइल उम्र में आगरा चले गए। मथुरा में मुअल्लिमी के फ़राइज़ अंजाम दिए और सारी उम्र आगरे में गुजार दी। नज़ीर ने मुख्तलिफ़ शेरी असनाफ़ में तबा आज़माई की है, लेकिन Nazm गो शायर की हैसियत से पहचाने जाते हैं। Nazeer Akbarabadi का मुशाहिदा वसी था। उन्होंने ज़िंदगी के तकरीबन हर पहलू को अपनी शायरी का मौजू बनाया है। हिंदुस्तान के रस्म रिवाज, मेलों ठेलों, तफरीहात व मशागिल पर जितनी नज़में नज़ीर ने कही हैं, शायद किसी और शायर ने नहीं कहीं। नज़ीर को ज़बान बयान पर कुदरत हासिल थी। उनकी ज़बान इंतहाई साफ़, सहल और सादा है और वो उर्दू के अवामी शायर तस्लीम किए जाते हैं। सफ़ा तीस। Nazm गो शायर Nazeer Akbarabadi की Nazm Bajara.
अब पेश है Nazeer Akbarabadi की Nazm Bajara. टक हिरसो हवा को छोड़ मियाँ, मत देस विदेश फिरे मारा।
टक हिरसो हवा को छोड़ मियाँ, मत देश विदेश फिरे मारा। कज़्ज़ाख़ अजल को लूटे है, दिन रात बजा कर नकारा। क्या बुधिया भैंसा बैल शुतर, क्या गोई पिल्ला सरभारा। क्या गेहूँ चावल मोठ मटर, क्या आग धुआँ और अंगारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। गर तू है लखी बंजारा, और खेप भी तेरी भारी है। गर तू है लखी बंजारा, और खेप भी तेरी भारी है। ऐ गाफिल, तुझसे भी चढ़ता एक और बड़ा व्यापारी है। क्या शक्कर मिसरी कंद गिरी, क्या सांभर मीठा खारी है। क्या दाख मुनक्का सोंठ मिर्च, क्या कैसर लौंग सुपारी है। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। जब चलते चलते रस्ते में ये गून तेरी ढल जावेगी। जब चलते चलते रस्ते में ये गून तेरी ढल जावेगी, एक बुधिया तेरी मिट्टी पर फिर घास ना चरने आवेगी। ये खेप जो तूने लादी है, सब हिस्सों में बट जावेगी। धी पूत जवाई बेटा क्या, बंजारन पास न आवेगी। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। कुछ काम न आवेगा तेरे, ये लालो ज़मर्रिद सीमोज़र। कुछ काम न आवेगा तेरे, ये लालो ज़मर्रिद सीमोज़र। जब पूंजी बाट में बिखरेगी, फिर आन बनेगी जाऊँ पर। नक्कारे नौबत बान निशां, दौलत हशमत फौजें लश्कर। क्या मसनद तकिया मुलक मकां, क्या चौकी कुर्सी तख्त छपर। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा।
सफ़ा इकतीस।
क्यों जी पर बोझ उठाता है इन गोनों भारी भारी के? क्यों जी पर बोझ उठाता है इन गोनों भारी भारी के? जब मौत का डेरा आन पड़ा, फिर दूने हैं व्यापारी के। क्या साज जड़ाओ जर जेवर, क्या गोटे थान किनारी के। क्या साज जड़ाओ जर जेवर, क्या गोटे थान किनारी के। क्या घोड़े जीन सुनहरी के, क्या हाथी लाल अमारी के। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। क्या सख्त मकान बनवाता है, खम तेरे तन का है पोला। क्या सख्त मकान बनवाता है, खम तेरे तन का है पोला। तू ऊँचे कोट उठाता है, वहाँ गूर कढ़े ने मुँह खोला। क्या रीनी खंदक रिंद बड़े, क्या बुर्ज कंगूरा अनमोला। क्या रैनी खंदक रिंद बड़े, क्या बुर्ज कंगूरा अनमोला। गढ़ कोट रह काला तोप किला, क्या शीशा दारू और गोला। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। जब मर्द फिरा कर चाबुक को, ये बैल बदन का हाकेगा। जब मर्द फिरा कर चाबुक को, ये बैल बदन का हाकेगा। कोई नाज समेटेगा तेरा, कोई गौन सिए और टांकेगा। हो ढेर अकेला जंगल में, तू खाक लहद की फांकेगा। उस जंगल में फिर आह नजीर, एक भूँगा आन ना झांकेगा। उस जंगल में फिर आह नजीर, एक भूँगा आन ना झांकेगा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। Nazeer Akbarabadi.
सफ़ा बत्तीस। मश्क।
सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
इस Nazm में बंजारा किसे कहा गया है और क्यों?
सवाल नंबर दो,
Nazm के पहले बंद में शायर किस चीज़ को छोड़ने को कह रहा है?
सवाल नंबर तीन,
सब ठाट पड़ा रह जावेगा जब लाद चलेगा बंजारा। ये मिसरा बार-बार क्यों दोहराया गया है?
सवाल नंबर चार।
Nazm का खुलासा लिखिए।
इसी के साथ ये सबक ख़त्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग एक का ग्यारहवां पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ बारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.